UP Scholarship का फॉर्म भरते समय एनपीसीआई को लेकर के काफ़ी सारी समस्याएँ आ रही है। तो सबसे पहले आपको ये चेक करना है कि आपका बैंक अकाउंट एनपीसीआई से मैप्ड है या फिर नहीं। उसके बाद आपको आगे क्या करना है, अगर नहीं है तो, या फिर अगर आपका एक्टिव दिखा रहा है फिर भी अगर आपका यूपी स्कॉलरशिप में एनपीसीआई का वेरिफिकेशन कंप्लीट नहीं हो रहा है तो आपको आगे क्या करना है। तो इसके लिए देखिए, सबसे पहले चेक करने के लिए आपको, जैसा कि स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, आपको गूगल क्रोम में चले आना है और यहाँ पे U I D A I search करना है, जिसका डायरेक्ट लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा और टेलीग्राम पे भी सेंड कर दूंगा, ठीक है। और यहाँ से आप चाहें तो डेस्कटॉप साइड पे कर सकते हैं, थोड़ा सा बेहतर रहेगा आपको जब आप भी लॉगिन करेंगे या फिर जो भी आप प्रोसेस करेंगे उसको देखने में और उसको समझने में, ठीक है। यहाँ पे जो पहला ऑफिशियल लिंक दिख रहा होगा, unique identification authority of India, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर आपके पास लैंग्वेज सिलेक्ट करने के लिए आएगा, तो आप इंग्लिश लैंग्वेज या फिर हिंदी जो भी आपको सूटेबल लगे उसको सिलेक्ट कर लेंगे। फिर यहाँ पे देखिए कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होकर आएगा, यहाँ पर इसको कट कर देना है। फिर जैसे ही आप नीचे की ओर आएंगे कई सारे ऑप्शन आपके पास आएंगे, ठीक है। तो इसी में एक ऑप्शन आपको दिख जाएगा आधार सर्विसेज का ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे इस पर क्लिक करेंगे नीचे की ओर आपको आना है, कई सारे ऑप्शन आपको इसमें भी दिख जाएंगे, अनेकों प्रकार के इसमें ऑप्शन है। तो जैसे ही नीचे की ओर आएंगे तो यहाँ पे एक आपका आ जाएगा आधार लिंकिंग स्टेटस, यहाँ पे दो दो आ जाएंगे, ठीक है, आधार लिंकिंग स्टेटस और यहाँ पे भी आधार लिंकिंग स्टेटस आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आप आधार लिंकिंग स्टेटस वाले में किसी एक पे आप, जैसे ऊपर वाला दिख रहा है आधार लिंकिंग स्टेटस, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक लॉगिन का ऑप्शन दिख जाएगा, इस लॉगिन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर फिलअप करना है और ये जो कैप्चा दिख रहा होगा इसको सही सही आपको यहाँ पे फिलअप करना है। फिर सेंड ओटीपी का ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, उसको यहाँ पे फिलअप करना है। चलिए सेंड करके मैं आपको दिखाता हूँ। अब देखिए सारी चीज़ों को फिलअप करने के बाद यहाँ पे सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना होता है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी गया होगा, उस ओटीपी को यहाँ पे फिलअप करना है। फिर लॉगिन के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब देखिए फाइनली ओटीपी फिलअप हो गया है। यहाँ पे लॉगिन का जो ऑप्शन दिख रहा होगा इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब आप लॉगिन हो जाएंगे। अब जैसे ये लॉगिन हो जाएगा तो यहाँ पे आपको नीचे को जाना है। यहाँ देखिए अगर आपका ये डॉक्यूमेंट अपडेट नहीं हुआ होगा तो इसको आपको अपडेट कर लेना है, ठीक है। चौदह बारह चौदह दिसंबर दो हज़ार तेईस इसकी लास्ट डेट है, ठीक है। उसके बाद से आपको पैसा भी देना पड़ सकता है, ठीक है, और ये कंपलसरी है। तो यहाँ पे आप नीचे की ओर आएंगे तो एक ऑप्शन दिख जाएगा बैंक सीडिंग स्टेटस, तो इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपका दिखा देगा कि सीडिंग है या फिर नहीं है, या फिर सीधे शब्द में कहें कि आपका एनपीसीआई से मैप्ड है या फिर नहीं। तो यहाँ पे आपका आधार नंबर का लास्ट फोर डिजिट दिख जाएगा, बैंक का नाम दिख जाएगा। अगर आपके पास दो बैंक अकाउंट है, तीन बैंक अकाउंट है, तो आप यहाँ पे चेक करेंगे तो वहाँ पे ये बैंक जो मेंशन होगा वही आपका कहिए कि एनपीसीआई से मैप्ड होगा, ठीक है। अगर आप दूसरा बैंक करना चाहते हैं तो आप जाकर के बैंक से उसको हटवा सकते हैं और दूसरे में जाकर के एनपीसीआई मैप करा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए बैंक सीडिंग जो स्टेटस है वो आपका एक्टिव रहना चाहिए, ठीक है। और कब से कब का अपडेट हुआ है, जैसे इनका दिख रहा होगा तीस छः दो हज़ार तेईस, यानी कि तीस छः सॉरी तीस छः दो हज़ार बाईस से इनका अपडेट हुआ है, ठीक है। कब से हुआ है, तीस छः दो हज़ार बाईस से इनका एक्टिव है और यहाँ पे अपडेट हुआ है, लास्ट अपडेट दिख रहा होगा आपको, यहाँ पे इनका एक्टिव दिखा रहा है। तो इनके में कोई समस्या नहीं आएगी, इनका जो स्कॉलरशिप का फॉर्म है, एनपीसीआई का जो वेरिफिकेशन है वो ऑटोमेटिकली कंप्लीट हो जाएगा जैसे ही स्टेटस पे क्लिक करेंगे तो। इसके बावजूद भी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के सामने ये समस्या आ रही है कि उनका सारा चीज़ सही है, यहाँ पे एक्टिव भी दिखा रहा है, फिर भी नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब ये है कि जब आप कर रहे होंगे तो उस वक्त UP Scholarship के सर्वर में कोई समस्या होगी, सर्वर में कोई इशू होगा तभी नहीं हो रहा होगा। या फिर ये भी समस्या हो सकती है कि आपने लेट से अपडेट कराया होगा या फिर अपडेट कराए हुए आपका तीन दिन, पाँच दिन या फिर अभी आठ दिन ही होंगे तो सही से अपडेट नहीं हुआ होगा, तो इस तरीके की समस्या आ सकती है। अदरवाइज और कोई समस्या नहीं है। आपका जो कल कि UP Scholarship का पोर्टल है अभी स्मूथली वर्क कर रहा है, तो एक बार आप ट्राई करें, अगर नहीं हो रहा है तो कोशिश करें आप कि शाम को या फिर रात को कल कि ग्यारह बजे या फिर नौ बजे के बाद आप जब ट्राई करेंगे तो आपका स्टेटस वेरीफाइड हो जाएगा। तो इस तरीके से आपके एनपीसीआई का स्टेटस एक्टिव दिखाना चाहिए। अगर आपका एक्टिव यहाँ पे नहीं दिखा रहा है तो इसके लिए आपको बैंक में जा करके कंटेक्ट करना है और वहाँ से आपको एनपीसीआई से इसको मैप्ड करा लेना है। उसके बाद से ही आपका एनपीसीआई का वेरिफिकेशन जा करके UP Scholarship में कंप्लीट होगा। आशा करता हूँ कि ये जानकारी आपको समझ में आई होगी और अच्छी लगी होगी। सभी स्टूडेंट्स जा करके इस तरीके से चेक करें और उसके बाद से कमेंट करके बताएं कि क्या उनका एक्टिव है या फिर नहीं है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, इजाज़त दीजिए, धन्यवाद, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।